हाई मेरे नाम है गौरव और स्वागत आपका मेरे यूटीब चैनल पर अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो शायद आपने मुझे पहले देखा ना हो या आप मुझे नहीं जानते हो बड़ अगर आप मेरे वीडियो पहले देख चुके हैं और मुझे इस चैनल के थुरू य मैं वैसे खुड़ी सब्सक्राइब इस तरह नहीं कुछ चल रहा है यह आपके मंद में डाउट हो रहा होगा इस तरह से वीडियो को आप ले सकते हैं अगर मैंने यह दोनों चीज़े पढ़ी हैं हुमेनिटी जरूर साइंस उभी मांस्टर्स लेवल क्योंकि 12th या 10 तक त अच्छा एडिया नहीं होता है तो master's level तक अगर आप दोनों चीज़े पढ़ते हैं तो कैसा experience मेरा रहा है और क्या चीज मुझे दोनों में से अच्छी लगी वह मैं आपको बताऊंगा और दोनों में क्या difference है अगर आप आप humanities के student है तो दोनों के लिए आपके लिए वीडियो है क्योंकि आप समझ पाएंगे कि कैसे science का जो background है और science का जो science की पढ़ाई है वो अलग है और humanities की पढ़ाई किस तरह से और किन मायनों में अलग है वो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा तो एक general discussion है क्या फरक होता है दोनों चीजों में और मुझे क्या personally पसंद आया और क्यों मैंने एकदम से switch किया क्योंकि master's level तक physics पढ़ना कोई easy बात नहीं है personal experience अगर बता क्योंकि यहां पर आपको educational videos मिलते रहेंगी channel section पर जाएंगे तो वहां पर आपको दूसरे channel भी मिलेगा थूड़े से अलग vlogs टाइप महां पर वीडियो आपको मिल जाएंगी वहां पर भी आप visit कर सकते हैं अब सबसे बहले तो मैं बात करता हूं कि मैंने physics पढ़ आई क्यो मैंने पढ़ी मेरा physics पढ़ने का ऐसा कोई मेरा ऐसा dream नहीं था कि मैं physics पढ़ूंगा physics में मैं कुछ करूंगा या और physics educator तो मुझे बनना ही नहीं था physics का teacher हो गए ऐसा कुछ तो मैंने सोचा है नहीं था कभी अब वो कैसे में बन गया क्योंकि physics में क्या हुआ I just went with the flow flow कैसा 12th की अब 12th में क्या होता है कि अगर आपके अच्छे marks हैं तो you get science stream तो science stream मुझे मिलगी science stream मिली उसके बाद मापर भी अच्छे marks आ गए अच्छे marks आ गए I got admission into BSC BSC में भी अच्छे marks आ गए और अगर मैं आपको बताऊं तो आपको BSC में 70 और 75 प्लस तो चाहिए एक नॉर्मल उनिवस्टी में कुमाव उनिवस्टी में अगर आपको चाहिए जहां से मैंने MSC किया था वहां पर आपको 70 प्लस तो चाहिए ठीक बीस्टी में और अच्छी उनिवस्टी में आपको फिर या तो आप सीवीटी का एक्जाम ने या फिर वहां के जो एंट्रेंसे तो अपने अपने एंट्रेंस होते हैं वहां के वह देकर आप वहां पर admission ले सकते और सब्सओ्व मेरिट वैसे सब्सों की चाहिए तो और बहुत यह सहथ तो इसलिए मैं बोल रहा था कि फिस जुआ है एक अपने आप में खुदी प्रेस्टीजीस सब्जेक्ट और एक physics जैसे prestigious subject को छोड़ना और क्यों prestigious है यह मैं आगे और भी होता हूँगा क्यों फिजिक्स के बहुत सारे फायदें बहुत ज्यादा फिर मेरे भी सी में अच्छे माक्स आ गए और मुझे एड्मिशन मिल गया में बहुत सुना हुआ था कि यार फिजिक्स से में सी अच् इमेज बनती है और मुझे नहीं बता क्यों है बट वो एक इमेज बनी हुए कि आप फिजिक्स से मतलब बहुत बढ़ी है पढ़ने में और एक वेल मेंटेंड आपका स्टेटस है कि इफ यू आर फिजिक्स ग्रेजुएट में सी आपने कर लिया इस लेवल तक पी एच्ड में जब मैंने अद्मिरेशन लिया तो अब मेरी एक फुल टाइम जॉब थी और साथ में मेरा में सी चल रहा था प्रॉब्लम यह भी वहां पर आगया कोवीड कोवीड से मुझे फायदा तो हुआ कि मैं अपना पूरा यहां पर फोकस कर पाया अपनी जॉब पर जो मेरे ट समस्टर हम प्रमोट हो गए तो बागी जो दो समस्टर एक्जाम दिये और एसाइन्मेंट तो तो मतलब अच्छे माक से एक्जाम और जितने भी फिजिक्स के आपका जेस्ट होता है जो आपके में सी लेवल तक होता है और उसके बाद उपर जाया तो गेट नेट यह सब मै कि कहीं ने-कहीं टी और की कैसे में ती एक कनेक्षन सान्ट लग रहा था कि कहीं पर नहीं बैठ रहा है कि मैं ट्विक्स तो पढ़ ना बट इसको मैं अबार्ण अपनी राइव से कच्चा का मतलब यह कि कई सारी टॉपिक्स अइसे होते है फिजिक्स में या साइन्स में जो नेचुरल साइन्स जो हम बोलना है फिक्स केमिस्ट्री मैट्स और बायोलोजी इस तरह के जो नेचुरल साइन्स आपके सब्जेक्ट है वहां पर एक छोटी सी प्रॉब्लम यह है मुझे जो फील हुई और मैट्स में सबसे ज्यादा यह होता है कि आप फॉर्मॉले सब्सक्राइब कर बात है हम उसको फील कर पाते हैं या अपनी लाइफ में यूज और इंप्लिमेंट कर बाते हैं या नहीं कर पाते हैं हम उसमें फील हो जाते हैं और हम बोलते हैं कि सब्जेक्ट कर नहीं जान पाएं और उसको अपनी लाइफ में 10 वर इसको सब्दी मेरी 7 Smart have जब है आप NASA ISRO DRDO इस तरह के इंस्टिटूशन समय जो प्रेस्टिजिएस आपके इंस्टिटूशन से वहां पर जाकर आप अपनी कंट्री को सरु कर सकते हो और उसके लावा एक लवल पर पर हो saturation point आता है तो I felt कि मेरा MSC पर हो saturation आ गया था और PhD मैं नहीं करना चाहता था क्या मैंने अच्छे से पढ़ी तमीज से पढ़ी पूरी मन लगा कि पूरी दिल से पढ़ी और जब तक पढ़ी बहुत मज़ा है मुझे फिर sociology की हूँ अब क्या है मेरे जब BA मैंने admission लिया तो मैंने sociology पढ़ा और इसके साथ साथ government की प्रेपरेशन की तो वहाँ पर आप जी एस पढ़ते हो जी सारे एक एक एक्जाम में आपका काम आता है जब भी आप ऐसे कोई गवर्मेंट एक्जाम दो जी एस आपको हर एक्जाम के लिए पढ़ना पढ़ता है तो जी एस में आप तो आइथा थोड़ा सा और पढ़ा मैंने जब डिटेल में पढ़ा तो आइथा चलोग इसमें डिग्री ले ले लेते हैं तो आइप्लाइड फॉर में इन sociology from IGNU उसी का ही में असाइन्मेंट आज बना रहा हूं तो इस साल डिग्री भी मुझे मिल जाएगी अब यहाँ प यहाँ ऑसे बात करों अगर मैं पढ़ता हूं आपका सपोस्स माइक्रो पार्टिकल स्थेचर फोटन ऐउन इलेक्ट्रों मूण आपके हैं पायों के और इस तरह के पार्टिकल्स वहाँ पर आपने सुन होगा मैं इसको पढ़ता हूं अगर मैं और ज्यादा हाई लेवल प पर I can see them, I can do some experiments with them, but उसके लिए मुझे उस level तक पढ़ना पड़ेगा, और उससे पहले ही मेरा saturation point आचुका है, तो इसलिए वहाँ पर थोड़ा सा I lacked that connection, जो यहाँ पर मुझे फिल हुआ, sociology में एक और चीज़ है कि आप society से, आप real world से connect कर पाते हो, for example, आप caste system देखते हो, आप religion देखते हो, आप यह सारी चीज़े देखते हो, तो वहाँ पर आपको एक authority मिल जाती है कि आप कुछ कह सकते हो, ठीक है, आप बिना knowledge की क्योंकि कुछ नहीं कह सकते हो, लोग हैं जो रहने वाली है, permanently हमारे society में, जो societal जो चीज़े होती है, ठीक है, society के बारे में, कि कास्ट हो गया, marriage हो गया, और rituals जो होते हैं, उसके बारे में, so I thought कि, इनके बारे में, अगर detail में study की जाए, तो I can have a good say over this, I can have a better knowledge of all these things, I decided to pursue sociology at the master's level, तो मैंने direct MA डाल दिया, और इससे पहल लोग यहां पर ऐसा होता है, जिनका BA में sociology as a subject पढ़ा होता है, BA में भी and even 12th में भी आप arts जो होता है, वहां पर भी sociology पढ़ा होता है, but मेरा ऐसा कोई, कोई भी background नहीं था, direct मैंने MA admission ली लिया, but I felt कि I can do this, degree तो ही अपने पास, ठीक है, तो वो कहीं बेस तो जाएगे नही तो MSC physics की degree है, है नहीं है, ऐसे चोटी मोटी तो है, नहीं हा, तो मैं एक और चीज बता रहा था, कि prestigious क्यों है, अब देखिए, जैसा कि मैंने आपको starting में ही बोला कि MSC physics क्यों है, prestigious क्यों इतना उसको, है नहीं ऐसे हवा बना रहा है, कह सकते हैं, कि society में इतनी क्यों उसकी prestige क्यों इतनी इजद है, तो सबसे पहले तो क्या है कि वहाँ पर admission जब आप लेते हो, तभी आपको admission मुस्किल से मिलता है, और ये भी माना जाता है, माना भी जाता है, और कई सारी theories भी है, कि अगर आप science के student है, आप science के subjects बढ़ते है, so you have a better IQ, आपका IQ better होता है, जो intelligence है, IQ ब a better chance to be more intelligent, ठीक है, more intelligent in the sense कि you have a better reasoning power, you have a better arithmetic power, you have a better calculation, ठीक है, इन तरह की चीज़ें में आप अच्छा कर सकते हैं, बट वहाँ पर lack करती है, आपकी societal understanding, आपकी humanities में जो चीज़े हैं, उसके understanding थोड़ा कम पढ़ती है, but intelligence को अगर हम measure करें, तो science के level पर आपका IQ थोड़ा high माना जाता है, और वो studies बताती भी है, उसके अलावा फिर admission में जैसा मैंने बताया, बहुत high cutoff जाती है, example के लिए आप ले ले लें, बीए में अगर आपको admission लेना है, तो आप easily ले सकते हैं, but msc में अगर आपको admission लेना है, उसमें भी होता है, बहुत सारे subjects होते हैं, जब admission मिलना थोड़ा सा tough होता है, seeds भी कम होती हैं सब जगह, इसलिए भी admission मिलना tough होता है, तो इसलिए भी थोड़ा सा इजचत बढ़ जाती है, क्योंकि याद, जो चीज थोड़ा मुश्किल से मिलते हैं, उसकी इजचत वैसी थोड़ी बढ़ जाती है, उसके बाद भी अगर बात करें, तो पहले से ही कम लोग आ रहे हैं, MSC physics वाले, तो बाद में जो job अगरा रहती है, वहां पर भी अच्छे आपके chances होता है, अच्छा scope रहता है, और promotion की बात करें, तो वह भी जल्दी होता है, teaching field में अगर आप आप आए, तो you have a better chance to get promoted earlier, जल्दी आपका promotion हो सकता ह अगर आप physics वाले हैं, यह नहीं, तो यह चीज होती है, इसलिए उसका तोड़ा एक अच्छा prestige है society में, अब बात करते हैं कि दोनों में difference गया, कि मैंने science भी पढ़ा, मैंने humanities भी पढ़ा, ठीक है, physics, social, जी दोनों पढ़ा difference गया, पहला difference तो यह objectivity और subjectivity का, कि जो आपका science क subject है, बहुत objective है, objective मतलब की भी जवा prime minister, हमारे prime minister कौन है, तो अब मोलेंगे नरिन मोदी, ठीक है, तो मोदी जी जो है prime minister है, वो है, ठीक है, मैं बोलू, आप बोलोगी नहीं है, तो क्या होगा, इसका मतलब आप गलत है, तो that is an objective fact, वो एक fact है कि हाँ, वो है prime minister, जो है, वो ह है, but subjectivity का मतलब का है, कि मैं पूछू, क्या मोदी जी एक अच्छे prime minister है, अब वहाँ पर subjectivity आजएगी, कुछ को अच्छा लगेंगे, कुछ को बुरे लगेंगे, तो this is the difference between objectivity and subjectivity, so this is what you feel when you study these two domains, science and humanities, so you see a lot of subjectivity in humanities, और वहाँ पर एक scope होता है, कि आप चीजों को और ज्या सकते हो, समझा सकते हो लोगों को, so humanities में, you always है, वह scope of subjectivity, अब subjectivity का फाइदा भी है, फाइदा क्या है कि आप चीजों को अपने तरीके से लोगों को समझा सकते हो, और अलग-अलग लोगों के लिए, एक subject के माइने अलग-अलग होता है, तो यह difference है, objectivity और subjectivity का इन दो subjects में कि science में जो आप पढ़ते हो, आपने formula याद किया हुआ है, तो किया हुआ है, वो formula सब जगह अपलाई होगा, ठीक है, आपने relativity पर ही, आपने बोला कि light की speed 30000 km per second है, तो वो है, सब जगह है, ठीक है, और वो तो relativity में भी change नहीं होती है, length to end तो चलो, वह और जगए, physics सहीने क करेंगे, तो आपकी length कम हो जाएगी, मतलब किसी object की, दूसरे high level of critical thinking आप कर सकते हो, यहां पर, humanities में, क्योंकि science में आपका एक limited scope होता है, सोचने का, आप उसके उपर नहीं सोच सकते हो, at some certain level, ठीक है, जैसे आपने पढ़ लिया time dilation, अब आप एक MSC में हो, तो आप MSC level तक समझने में, किसी भी level पर आप इसलिए पढ़ सकते हो, चौती चीज़ है, जो science है, आपका वो एक scientific subject है, उसको आप एक laboratory में, आप उसको experiment करके वैसे आप समझ सकते हो, बड़ जो social science है, जो humanities है, उसको आपने एक broader understanding के साथ, आप उसको laboratory में experiment करके नहीं समझ सकते हो, आपने क किसी particle का behavior समझना है, electron का behavior समझना है, therefore experiment suppose आप gold foil पर एक atom मारोगे, आप एक electron मारोगे, आप उसका behavior देख सकते हो, कि किस तरह से होगा, आप इस lab में करो, किसी और lab में करो, बाहर पर करो, अंदर करो, कहीं पर करो, अगर आपने condition से हम रखे विये, तो आप को result भी से मिलेगा बड़ वो आपका social science में नहीं होता है, sociology की अगर माँ बात करो, suppose तो आपको society में कोई experiment अगर करना है, आप एक sample यानि 10 लोग उठा कर अपने एक laboratory में या room में ले आए, उन पर कोई experiment करें, तो आप यह नहीं बोल सकते कि यहाँ पर जो result है, वो बाहर सारे society में applicable होगा, so this is also difference between these two subjects, यहाँ पर मुझे फिल वी interlinking भी काफी ज़्यादा है, suppose आप यहाँ पर sociology पढ़ लें, तो sociology में आप society के बारे में पढ़ेंगे, society के साथ आप पॉलेटी भी पढ़ेंगे कि society में कैसे पॉलेटी काम करती है, polity कैसे काम करती है, society का ethics कैसे काम करता है, और society में economy कैसे काम करती है, तो वहाँ पर आपको सबके बीच में connection आपको देखने को मिला, तो इंटर लिंकिंग आपकी अच्छी हुई economy आप पढ़ने तो economy में आप पढ़ेंगे कि economy ठीक है ऐसे से काम करते हैं यह कुछ factors है और यह कुछ facts है economy के बड़ साथ में economy में changes जो आते हैं वो changes कैसा आएंगे policy से आएंगे policy making होगी अब आप पढ़ेंगे कि policy making होती कैसे तो there is a linkage between economy and policy फिर आप पढ़ेंगे economy अच्छा अभी ऐसी है तो दस साल पहले कैसी थी पचास साल पहले कैसी थी और अगर ऐसी थी तो क्यों होगी so there is a timeline of economy as well तो वहां पर आप history से connect उसको कर सकते हो कि कब कौन सी government आई उसकी कैसी policies रही और उसकी वजह से economy में क्या change आए so this is about humanities की आप कैसे इसमें interlinking कर सकते हो so this is another factor जो differentiate करता दोनों subject को इसके अलाव भी बहुत सारी चीज़ा है जो दोनों में अलग लग होती है अब आप मुझे क्या पसंद आया क्योंकि एक अच्छे खासे लेवल तक मैंने physics पढ़े हुए क्या मुझे ज्यादा पसंद आया अब बात हैसी है कि जब जो मैंने पढ़ा जिस टाइम पर फिजिक्स बढ़ ला था उस टाइम पर मुझे फिजिक्स बहुत बढ़िया लगा फिजिक्स से related कोई न्यूज आती है कोई article कुछ भी आता है तो I love reading that वह पहला प्यार स्कूल आला लव होता है एक स्कूल आला लव होता है जिसको आप भुला तो चुके है बट वह कहीं न कहीं आपके जहन में है ठीक है आप छोड़ चुके हैं उसको आपको पता है कि बहुत कम possibilities है future की इसके साथ but still आप कहीं न कहीं connection फील करते हैं जब भी आपको दिख जाए ऐसा कुछ हो जाए तो you feel a connection so that is your school crush or you know वह चीज होते है तो something like that वह फिजिक्स के साथ है अब जैसे मैं मालो उपर रेक्ट मेरी किताब रखी में फिजिक्स की सारी उनको देखता हूं कभी notes दिख जाए मुझे तो वह से nostalgia में चला जाता हूं कि यार क्या time था मैंने physics पढ़ी थी तो it's like no x ठीक है तो x को क्या हो था आप भूला भी नहीं सकते हूं और कभी आप कुछ दिख जाय तो और आप यादो में खुझा तो और यार यह रिंग उसने मुझे दी थी और humanities के subject पढ़ने में वही मैंने जो जो डिफ्रेंशियेट शन जो मैंने किया differentiation जो मैंने उपर किया उसके basis पे yes I am loving sociology right now और physics को आगे further PhD तक करने का नहीं मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं है पहले भी नहीं था और अभी भी पूछोगे तो नहीं है बट sociology yes I can pursue it further PhD लेवल तक I can do this वो मुझे इसमें potential दिखता है अपने अंदर भी वह potential दिखता है कि मैं इसको आगे pursue कर सकूँ वह फीजिक्स मुझे नहीं दीगा फीजिक्स भी जब पढ़ी तो यार बहुत प्यार से बढ़ी बहुत तमीज से बहुत अच्छे से एकदम proper research करके मैं पढ़ता था क्योंकि कोई topic पढ़ो समझ की उसके नोड बनाएं और एक अच्छी एंडरस्टेंडिंग फिजिक्स की बन गई थी और अभी भी आई जस्ट है डू ब्रश अब देट अगीन ठीक है उसको ब्रश आप करूंगा एंड वो फिर से कोगनिशन में आ जाएगा ओ ऐसा भूलते नहीं हम वो बस सब कॉंचि किताब है अभी चल रही है बस मेरा ऐसी मन हुआ की वीडियो बनाने चाहे चलो एक डिस्केशन किया जाए मन में बाते चल ली थी तो सोचा चलो इसकी वीडियो ही बना लते हैं आप देखते हैं क्या होता है ठीक है नुटक्त आपको वीडियो पसंद आई कोई फीडबेक तो भी आप जरूर से बताएं सब्सक्राइब कि आपका रहा वो भी जरूर से नीजे को में बचाना और आपका कैसा एक्सपिरियेंस रहा पढ़ाई के डायम पर भी जरूर बताएं और तैंकि सो मच फॉर वाचिंग इस वीडियो मुझे तो बहुत मज़ा आया यह रिकॉर् वाले हो तो पुरानी वीडियो भी देख लो मैंने आइटी जैम के लिए बहुत अच्छे च्छी वीडियो बनाई भी है कुछ इंटर्व्यू लिए हुए उनको भी देख लो जाकर है हुमेनिटीज वाले हो तो आगे और भी वीडियो आएंगी फीजिक्स वाले हो तो बहुत ही जल्द एक और नए वीडियो के साथ तब तक के लिए गुद्बाइ और हवा रूटे